पाकिस्तान में अल्पसंख्यकों की स्थिति कितनी बुरी है यह बताने की आवश्यकता नहीं है। आतंकियों का पनाहगार पाकिस्तान कभी भी अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा के लिए खड़ा नहीं रहा। नतीजा यह हुआ कि काफी बड़ी संख्या में हिंदू और सिख अल्पसंख्यक मारे गए या उनका जबरन धर्मांतरण हुआ या फिर उन्हें देश छोड़कर भागना पड़ा। हालांकि दुनिया को दिखाने के लिए ही सही, लेकिन पाकिस्तान की मौजूदा सरकार ने अल्पसंख्यक सिखों के हित में एक बड़ा फैसला लिया है। बंटवारे के बाद पहली बार किसी सिख को कैबिनेट में जगह मिली है। नमस्कार, आज की वीडियो में मैं आपको नवाज शरीफ की बेटी यानी मरियम नवाज के कैबिनेट में शामिल किए गए सिख Ramesh Singh Arora के बारे में बताऊंगा। उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मरियम नवाज पाकिस्तान के पंजाब प्रांत की मुख्यमंत्री बनी हैं और प्रांतीय विधानसभा के तीन बार के सदस्य Ramesh Singh Arora को अपनी कैबिनेट में शामिल किया है। उनचास वर्षीय Ramesh Singh Arora को हाल ही में पाकिस्तान गुरुद्वारा प्रबंधक समिति का अध्यक्ष और करतारपुर कॉरिडोर के एम्बेसडर के रूप में भी चुना गया था। Ramesh Singh Arora को भारी बहुमत से तीन साल के कार्यकाल के लिए पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधन समिति यानी पीएसजीपीसी का अध्यक्ष चुना गया था। एक मार्च को उन्होंने इस पद पर तीन साल पूरे किए। इंडियन एक्सप्रेस को दिए अपने इंटरव्यू में अरोड़ा ने कहा, विभाजन के बाद पहली बार एक सिख को पंजाब प्रांत के मंत्रिमंडल में शामिल किया गया है। मैं सिर्फ सिखों की ही नहीं बल्कि पाकिस्तान में रहने वाले हिंदुओं और ईसाइयों सहित सभी अल्पसंख्यकों की सुरक्षा और भलाई के लिए काम करूंगा। ननकाना साहिब में जन्मे सरदार Ramesh Singh Arora ने लाहौर की गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से एंटरप्रेन्योरशिप और एसएमई मैनेजमेंट में पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की है। राजनीति में आने से पहले अरोड़ा ने पाकिस्तान में विश्व बैंक के गरीबी निवारण कार्यक्रम के लिए काम किया था। दो हज़ार आठ में उन्होंने मोजाज फाउंडेशन की स्थापना की, जो पाकिस्तान में वंचितों की सहायता के लिए समर्पित है। खबरों के मुताबिक Ramesh Singh Arora के बड़े भाई गोविंद सिंह अरोड़ा करतारपुर गुरुद्वारे में मुख्य ग्रंथि के रूप में कार्यरत हैं। इसके अलावा सरदार Ramesh Singh Arora ने पाकिस्तान के सिख विवाह पंजीकरण अधिनियम दो हज़ार सत्रह के कार्यान्वयन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। उन्होंने एक निजी सदस्य के रूप में विधेयक पेश किया और इसे मार्च दो हज़ार अठारह में विधानसभा द्वारा सर्वसम्मति से अनुमोदित किया गया। इसके अलावा उन्होंने दो हज़ार नौ से दो हज़ार तेरह तक पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधन समिति के महासचिव और दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार तेरह तक राष्ट्रीय सद्भाव मंत्रालय के राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के सदस्य के रूप में काम किया। साल दो हज़ार सोलह में पाकिस्तान के राष्ट्रपति ने उन्हें राष्ट्रीय मानवाधिकार पुरस्कार से सम्मानित भी किया था। The Indian express की रिपोर्ट के अनुसार सरदार Ramesh Singh Arora ने बताया कि उन्नीस सौ सैंतालीस के विभाजन के दौरान मेरे परिवार ने ज्यादातर सिख और हिंदू परिवारों की तरह भारत जाने के बजाय पाकिस्तान में रहने का फैसला लिया था। मेरा जन्म ननकाना साहिब में हुआ था, लेकिन बाद में हम नारोवाल चले गए। मेरे दादाजी ने अपने सबसे प्यारे मुस्लिम दोस्त के कहने पर विभाजन के दौरान पाकिस्तान में ही रहने का विकल्प चुना था। सिर्फ दोस्ती की खातिर उनके परिवार ने वहीं रुकने का फैसला किया। पिछले साल सरदार Ramesh Singh Arora को सरदार अमीर सिंह के स्थान पर करतारपुर कॉरिडोर का राजदूत नामित किया गया था। करतारपुर कॉरिडोर Guru Nanak Dev ji के परम विश्राम स्थल पाकिस्तान में गुरुद्वारा दरबार साहिब और भारत के गुरदासपुर क्षेत्र में डेरा बाबा नानक मंदिर को जोड़ता है। साल 2019 में Guru Nanak Dev ji की 550वीं जयंती के उपलक्ष्य में करतारपुर कॉरिडोर शुरू हुआ था। आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।